नमस्कार, मुद्दा में आपका स्वागत है। मैं हूँ रविंद्र चौहान। देश भर में इस समय ucc यानी समान आचार संहिता को लेकर चर्चा हो रही है। दरअसल हाल ही में विधि आयोग ने समान नागरिक संहिता पर आम जनता से विचार विमर्श की प्रक्रिया शुरू की है और आयोग द्वारा जनता, सार्वजनिक संस्थान और धार्मिक संस्थानों साथ ही संगठनों के प्रतिनिधियों से एक महीने में इस मुद्दे पर राय मांगी गई है। इस मुद्दे पर क्यों इतना बवाल मचा है? ज़्यादातर लोग इसे 2024 के आम चुनाव से जोड़कर देख रहे हैं। लोकसभा चुनाव में एक साल से भी कम समय बचा है और हाल ही में प्रधानमंत्री ने समान आचार संहिता यानी यूनिफॉर्म सिविल कोड की वकालत कर दी है। इस मुद्दे पर कांग्रेस पार्टी की दिल्ली में बैठक भी चल रही है। फिलहाल कुछ लोग यूनिफॉर्म सिविल कोड पर इसके पक्ष में हैं और कुछ लोग इसके विपक्ष में हैं। नागरिकों को समान अधिकार मिले, सिर्फ इसी मानदंड पर ucc को नहीं रखा जा सकता। ये बहुत ही जटिल मामला है, इसलिए इसे लागू करना तो कठिन होगा ही, इस पर एक राय बनाना भी कठिन होगा। आज मुद्दा में ये जानने की कोशिश करेंगे कि पूरे देश के साथ पूर्वोत्तर में इसे लागू करना कितना मुश्किल होगा। क्या आगामी चुनाव में ucc सबसे बड़ा मुद्दा होगा? हमारे साथ हैं टिप्पणीकार प्रोफेसर प्रसेनजीत विश्वास, भाजपा के प्रवक्ता प्रमोद स्वामी, कांग्रेस पार्टी के प्रवक्ता रमन झा और पूर्व असिस्टेंट सॉलिसिटर जनरल तथा वरिष्ठ वकील सुभाष चंद्र खियाल। आप सबका इस कार्यक्रम में स्वागत है, क्योंकि मामला इतना आसान नहीं लग रहा है जितना हम समझ रहे हैं। हर नागरिक को एक समान अधिकार मिलने चाहिए, ये बातें सबको समझ में आती हैं, लेकिन वो अधिकार कैसे मिले और ucc किस तरह से लागू होगा, इसका ड्राफ्ट क्या होगा, जो अभी तक सामने नहीं आया है, सिर्फ इस पर देश भर में राय बनाने, बनाई जा रही है। तो हमारे साथ, अ, जो टिप्पणीकार है वरिष्ठ प्रोफेसर प्रसेनजीत विश्वास, उनकी राय ले लेते हैं। क्या ये आसान है प्रो-, प्रोफेसर प्रसेनजीत राय, या आपको भी लगता है कि इस पर देश भर में राय बनाने में काफ़ी समय लगेगा? जी, पहली टिप्पणी।
हाँ, मैं तो यही कहना चाहता हूँ कि हमारे जो गणतांत्रिक और संवैधानिक भाषा है, इसके अंदर एक तरह का लीगल प्लुरलिज्म है, जिसको मैं आ, विधि का आ, बहुत बहुत्ववादी विधि, विधि हमारे देश में है। लेकिन बहुत्ववादी विधि इसलिए है कि हमारे देश में बहुत सारे वैचित्र है, हमारे देश में बहुत सारे भिन्न भिन्न संस्कृति, भिन्न भिन्न समाज नीति, भिन्न भिन्न परिवार तंत्र और भिन्न भिन्न आ, जो परिचय का आ, परिस्थिति है, जो डाइवर्सिटी है, इसको हम कैसे मैनेज कर पाएँगे और मैनेज करने के लिए कॉन्स्टिट्यूशनल प्लुरलिज्म यानी कि एक लीगल प्लुरलिज्म का व्यवस्था अभी साबित है। तो पारिवारिक तौर पे, व्यक्तिगत तौर पे राष्ट्र किसी तरह हस्तक्षेप ना करे, ये सबसे ज्यादा महत्व या आम मुद्दा भारतीय संविधान में है। राष्ट्र, व्यक्ति और परिवार का बीच एक अंतर हमारे संविधान में है। तो संवैधानिक ढांचा में हम अलग-अलग रूप से ये देखना चाहते हैं कि किसी के ऊपर अन्याय ना हो। ये ucc जो यूनिफॉर्म सिविल कोड का बात कहे जा रहा है, यूनिफॉर्म के ज्यादा मैं सोच रहा हूं कि कैसे सिविल कोड होने से हमारे पारिवारिक व्यवस्था और भी मजबूत हो सकता है, कैसे सिविल कोड होने से महिलाओं को हम ज्यादा अधिकार दे सकते हैं, हम बच्चे का अधिकार कैसे सुरक्षित कर सकते हैं और कैसे समाज में और भी ज्यादा समन्वय और भी ज्यादा संप्रीति का परिवेश हम तैयार कर सकते हैं। इस आधार पे हमको ucc का बारे में सोचना चाहिए। तो इसलिए मैं कहना चाहता हूं कि ये डायरेक्टिव प्रिंसिपल में रखा गया, यही सोच के कि संविधान प्रणेताओं ने ये जानता था कि ये हम डायरेक्टली भारत में लागू नहीं कर सकते हैं, इसलिए संविधान प्रणयन के समय ही इन लोगों ने इसको directive principle of the state का अंदर रखा था। अभी नॉर्थ ईस्ट का प्रति आप देखिए, नॉर्थ ईस्ट पे 371 धारा जारी है, जिस धारा के तहत संविधान के वैसे कोई संशोधन यहाँ पे लागू नहीं होता है जितने तक ना स्टेट लेजिस्लेचर इसको पारित करे। और परिवार, समाज, संस्कृति का मामला में पूर्वोत्तर के राज्यों को एक अलग तरह का ऑटोनॉमी दिया गया है संविधान में 371 के तहत। इसमें Assam में भी, Assam भी शामिल है, Mizoram है, Nagaland है, arunachal Pradesh है, त्रिपुरा है, सभी जगह किसी ना किसी तरह का एक संवैधानिक रक्षा कवच दिया गया है, सेफगार्ड दिया गया है। तो ucc का साथ उसका कोई ना कॉन्फ्रंटेशन हो जाए, होने का बाद कोई यहाँ पे ज्यादा अपलोड पैदा हो जाए, ये कभी हमारे लिए डिजायरेबल नहीं है।
जी
अभी आलोचना शुरू करने का समय मैं इतना ही कहना चाहता हूँ।
जी बिल्कुल।
धन्यवाद।
जी, शुरुआत में आपने एक बैलेंस रुख रखा है और आपने ये भी कहा कि हमें ये देखना होगा कि अलग-अलग जो रक्षा कवच हैं, संवैधानिक रक्षा कवच हैं जो राज्यों को मिले हुए हैं, खास करके पूर्वोत्तर के राज्यों को, उनके साथ इसका कहीं टकराव ना हो जाए, ये ध्यान रखना होगा ucc के लागू करने के दौरान। आप हमारे साथ तमाम जो मेहमान हैं आज के जुड़े हुए हैं, कांग्रेस पार्टी के प्रवक्ता रमन झा हैं, प्रमोद स्वामी हैं बीजेपी के और वरिष्ठ वकील हैं सुभाष कियाल साहब। आप रमन झा जी से आप हम जानने की कोशिश करेंगे कि बार-बार ये आपत्ति पार्टी की तरफ से भी की जाती है, लेकिन जिस तरह से समझाया जा रहा है, इसके बारे में कहा जा रहा है यूनिफॉर्म सिविल कोड, इसमें बहुत सारी चीज़ें नहीं आती है, लेकिन जो टकराव की बात है तो उस पर हम बात करेंगे। फिलहाल जो आपत्ति है पार्टी की तरफ से वो क्या है?
देखिए, आपत्ति यूनिफॉर्म सिविल कोड को लेकर नहीं है, आपत्ति है सरकार की मंशा पे।
कि सरकार की जो मंशा है वो यूनिफॉर्म सिविल कोड लागू करने की है ही नहीं। कारण अगर सरकार की ये मंशा होती तो सरकार सबसे पहले जो इसके स्टेक्स हैं, जो राज्यों से, धर्मगुरुओं से, अन्य धार्मिक संस्थाओं से, अन्य विभिन्न समाजों से इस पर बात करती, क्योंकि भारत विभिन्नताओं का देश है, इसमें विभिन्न जाति, विभिन्न धार्मिक, विभिन्न संगोष्ठी, विभिन्न आदिवासी समाज के लोग रहते हैं। तो ऐसे में हमारा जो बाईसवां लॉ कमीशन है उसने भी साफ शब्दों में कहा है कि सरकार को पहले धर्मगुरुओं से बात करें, राज्यों से बात करें, समाज के लोगों से बात करें, उसके बाद इस पर विचार करें कि यूनियन यूनिफॉर्म सिविल कोड लागू किया जाए या नहीं। तो सबसे बड़ा बात है कि स्टेट को आप पूछ नहीं रहे हैं, हर स्टेट में अपना एक अलग अलग इशू है। जैसे कि गोवा को आप ले लीजिए, गोवा में सरकार ने यह मान्यता दी है कि जिन माने हिंदुओं को दूसरी शादी की मान्यता दी गई है कि अगर पहले पत्नी से बेटा ना हो तो वह दूसरी शादी कर सकता है। वहाँ के लिए आप क्या करेंगे? उसके बाद में आप आ जाइए आर्टिकल 371 जो हिल एरिया स्टेट को, नॉर्थ ईस्ट को भी खास तौर पर दिया गया है, उसके बारे में आप क्या करेंगे? अभी Manipur का आप देख रहे हैं ज्वलंत मुद्दा है, वहाँ एसटी को लेके ही Manipur में मैतेई और मैतेई और कुकी समाज के बीच में एक संघर्ष हो रहा है कि वो, वो एसटी का दर्जा को लेके।
कुकी,
तो ucc के जरिए अगर आप एसटी उसे खत्म करेंगे क्या? तीसरा चीज़ है कि अगर आप यूनिफॉर्म सिविल कोड लाते हैं तो रिजर्वेशन का क्या करेंगे? जो एससी एसटी ओबीसी समाज को आपने रिजर्वेशन दिया है उसे भी खत्म करना पड़ेगा, उसका क्या करेंगे? Sikkim के बारे में आप क्या कहेंगे, जहां दो से बच्चा पैदा करने की बात कही गई है।
लेकिन इसमें जो बातें हुई है उसी के बारे में हम बात करते हैं ना, रिजर्वेशन तो एक अलग चीज हो गया।
नहीं नहीं, आप अगर यूनिफॉर्म सिविल कोड की बात करते हैं, एक नागरिक कानून संहिता की अगर आप बात करते हैं कि देश में एक कानून लागू हो, तो आपको इन सब मुद्दों पर भी विचार करना होगा। आप इसके बारे में जाके समाज के बीच में सबसे पहले इसको आप इस राज्यों के साथ, सामाजिक संस्थाओं के साथ, सबके साथ क्लियर कीजिए। क्योंकि अगर आप भारत के संविधान की बात करते हैं तो भारत में संविधान में भी आरक्षण दस साल के लिए लगाया गया था, आपने रिव्यू किया। अभी हम आप कह रहे हैं कि ऐसी व्यवस्था लाई जाए, आर्टिकल 44 में इस पर हुआ था कि भविष्य में जाकर हम यूनिफॉर्म सिविल कोड पर विचार किया जाएगा, क्योंकि भारत को धर्मनिरपेक्ष की ओर ले जाया जाए। तो इस परिस्थिति में सरकार जब तक आम लोगों से बात न करे, जब तक धार्मिक संस्थाओं से बात न करे, जब तक समाज राज्यों से बात न करे, तब तक एक व्यक्ति एक कानून लागू करने में असुविधा है। कहीं ऐसा न हो कि सरकार सामने देख रही है कि चुनाव आ रहा है, सरकार मुद्दों से लोगों के ध्यान को भटका रही है, वह बेरोजगारी के मुद्दा से सरकार लोगों के ध्यान को भटका रही है, महंगाई के मुद्दा से ध्यान भटका रही है, क्योंकि सरकार देख रही है कि वो हिमाचल के बाद कर्नाटक हारी, अब उनका मध्य प्रदेश में भी जो सी वोटर्स का सर्वे के हिसाब से हार रहे हैं, तो ऐसे राजस्थान और छत्तीसगढ़ भी हार रहे हैं, तो ऐसे में किस तरह से लोगों को बहलाया जाए, सरकार इस मुद्दे को लेकर ucc लेके आई है। सरकार की असली मंशा नहीं है कि ucc लागू करे। अगर ucc लागू करती है सरकार तो सबसे पहले सर्वदलीय बैठक बुलाकर, सब राज्यों के लोगों को बुलाकर, सब धार्मिक संस्थाओं के लोगों से बात करें
ये जो लॉ कमीशन ने भेजा है सबकी राय लेने के लिए, क्या इस पर आप विश्वास नहीं करती? ये भी तो राय ली जा रही है ना।
ना। वही तो हम भी कर रहे हैं, हम भी वही कर रहे हैं कि सरकार सबसे पहले सब लोगों से राय ले, उनकी क्या आपत्ति है वो जाने, लेकिन ये आपत्ति जानने के बजाय लॉ कमीशन के राय होने या रिपोर्ट के जरिए आने के बाद लॉ कमीशन ही कर रहा है कि देश में अभी लॉ कमीशन ही कर रहा है कि UCC अभी लागू करने का समय भारत में नहीं है।
जी जी, सबकी राय जी जी
सबसे पहले आप जमीनी स्तर पर जाइए। ऐसी परिस्थिति में ऐसा ना हो कि चुनाव से पहले सरकार UCC UCC कर रही है और चुनाव के बाद कहे पंद्रह लाख रुपया, जिस तरह उन्होंने कहा था कि ये जुमला है, हमने तो चुनावी जुमला दिया था, अभी भारत में UCC लागू नहीं हो सकता है। तो इस तरह की बात ना हो, जनता फिर धोखा ना खाए, इसलिए हम चाहते हैं कि सरकार सबसे पहले जमीनी हकीकत को आकलन करे, सब दल के लोगों से बात करे, लॉ कमीशन के रिपोर्ट को पूरी तरह से देखे, फिर लागू करे।
जी। आखिर में हमारा सवाल होगा कि आप हाँ कहेंगे या ना, लेकिन इससे पहले चर्चा हो जाए कि क्या है इसमें। प्रमोद स्वामी जी, आप क्या कहेंगे? इतने सारे बातें इन्होंने कहा है, आम राय बनाने की बात कही है जो आप नहीं कर रहे हैं।
यूनिफॉर्म यूनिफॉर्म सिविल कोड माने समान नागरिक संहिता। इन्होंने कहा कि सबसे राय ली जानी चाहिए, तो मैं बताना चाह चाहूँगा कि विधि आयोग ने पब्लिक नोटिस जारी कर आम जनता और मान्यता प्राप्त धार्मिक संगठनों से राय देने के लिए कहा है। और हमारे जो संविधान के जो चौवालीसवां अनुच्छेद है, संविधान के चौवालीस अनुच्छेद में भारत में सभी राज्यों में समान नागरिक संहिता को सुनिश्चित करने को कहा गया है। और ये संविधान निर्माताओं ने ये बात कही थी चौवालीस अनुच्छेद में। बी बी आर अंबेडकर जो हमारे संविधान निर्माता है, और उस समय के जो आ, जो हमारे संविधान के जो आ, जो जानकार लोग थे, क्या वो लोग भी कॉम्युनल थे क्या? इस तरह की बातें अगर आप कोई करता है तो ये तो आ, बड़ी विचित्र बात है कि क्या इस देश में सभी लोगों के लिए, सभी नागरिकों के लिए क्या एक कानून नहीं होना चाहिए? तो इसमें अगर सरकार जो जो हमारे संविधान निर्माताओं की भी इच्छा थी कि समान नागरिक संहिता होनी चाहिए, एक देश एक कानून, तो ये, उसी दिशा में आज सरकार आगे बढ़ रही है और सरकार ने सबसे अपनी राय मांगी है। उस राय उस उस राय सारी जो हमारे जो सिटीजन्स है वो अपनी राय देंगे, उसके ऊपर में विचार विमर्श होगा। लेकिन पहले ही ये कह देना कि सरकार की जो मंशा है वो मंशा ठीक नहीं है, ये मेरे ख्याल से उचित नहीं है। जब सरकार ने नागरिकों से राय मांगी है और हमारे संविधान के जो निर्माता थे उन लोगों की भी इच्छा थी कि समान नागरिक संहिता जो देश में लागू होनी चाहिए। अभी समय आ गया है कि इस देश में कुछ निर्णय लेने पड़ेंगे। कांग्रेस पार्टी की शुरू से ही नीति रही है कि समस्याओं को लटकाओ, अटकाओ। वो कभी समस्याओं के समाधान में उनकी कोई रुचि नहीं थी। उदाहरणतः मैं आपको देना कहना चाहूंगा कि आर्टिकल 370 जो जम्मू कश्मीर में था वो एक टेम्पोरेरी कानून था जिसको 70 वर्षों तक हमने ढोया, उस कानून को हमने हटाया। उसके बाद में आज जो भगवान अयोध्या में भगवान श्री राम का भव्य मंदिर बन रहा है, इसके लिए सनातनी समाज ने 500 वर्ष तक संघर्ष किया और आज सुप्रीम कोर्ट की रायदान के बाद में आज वहां एक भव्य राम मंदिर का निर्माण हो रहा है। इसी तरह जो हमारे जो अपने आप को तथाकथित सेकुलर लोग कहते हैं, इन लोगों ने जब हमारी मुस्लिम बहनों के स्वाभिमान के साथ जब खिलवाड़ हो रहा था तलाक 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 के नाम पर, इन्होंने उनके स्वाभिमान की रक्षा के लिए कुछ नहीं किया, लेकिन माननीय प्रधानमंत्री इसके लिए कानून लेकर आए और आज कोई भी हमारे जो मुस्लिम बहनें हैं उसके स्वाभिमान के साथ खिलवाड़ खिलवाड़ नहीं कर सकता। प्रधानमंत्री जी ने अभी हाल ही में इस बात को कहा है कि एक परिवार में अगर दो नियम नहीं हो सकते तो फिर एक देश में आप किस तरह से एक ऐसी व्यवस्था चाहते हैं जहां दो नियम हो, अलग-अलग नियम हो। अब क्या ये देश शरीयत से चलेगा? अगर शरीयत से चलेगा तो शरीयत में तो ये भी लिखा हुआ है कि कोई अगर चोरी करता है तो उसके हाथ काट दो, तो फिर क्या ये ये नियम भी लागू होने चाहिए क्या? तो ये एक बहस है, इसके ऊपर में निश्चित रूप से इस बहस का स्वागत किया जाना चाहिए और सरकार जो है अपनी जो सरकार की जो जिम्मेदारी है उस जिम्मेदारी को सरकार निश्चित रूप से पूरा करेगी।
जी।
और आप जानते हैं कि किसी भी, मैं अपनी बात को कंप्लीट कर देता हूं, किसी भी कानून को हम चाह के नहीं बना सकते, उस कानून को हम बिल के रूप में लेकर आते हैं, लोकसभा राज्यसभा में पास पास होता है और उसके बाद में वो कानून की शक्ल इख्तियार करता है।
जी। सुब जी जी।
तो ये हमारी सोच है कि इस देश में समान नागरिक संहिता होनी चाहिए और इसके बाद में जब बिल आएगा तो उसके बाद में निर्णय लोकसभा और राज्यसभा में होगा।
जी ठीक है, सुभाष चंद्र कयाल के पास आएंगे, लेकिन इस बीच हमारे पास वक्त है एक छोटे से ब्रेक और ब्रेक के बाद तुरंत लौटते हैं। ब्रेक के बाद मुद्दा में आपका स्वागत है। आज हम चर्चा कर रहे हैं यूनिफॉर्म सिविल कोड को लेकर और इसे लागू करने में क्या अड़चनें आ सकती है इस पर। आप सुभाष चंद्र कयाल हैं, आप सभी मेहमानों की बातों को आपने सुना। UCC को लागू करना कितना कठिन है, जिस तरह से रमन झा जी ने कहा कि बहुत सारे इशूज हैं, गोवा का भी बात इन्होंने कहा, नॉर्थ ईस्ट का बात कहा और तरह तरह के कानून जि, जिसके साथ टकराव हो सकता है उसकी बात कहा। इन सब चीज़ों को देखते हुए कितना आसान लगता है आपको यूनिफॉर्म सिविल कोड को लागू करना और किस मायने में ये आसान होगा?
नमस्कार। देखिए, विषय क्या है, यूनिफॉर्म सिविल कोड, बाधाएं क्या आएगी एक पीछे का सवाल है, लेकिन ये क्यों लाना चाहिए? हम जानते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशनल जब अपना कॉन्स्टिट्यूशन बना था उसमें काफ़ी डिबेट्स वगैरह हुए थे। इस विषय को भी 23 अगस्त 2048 को इस विषय पे काफ़ी चर्चा हुई थी और चर्चा के बाद में यह निर्णय लिया गया कि इसमें काफ़ी सपोर्ट में भी लोग थे, इसका अपोज करने में भी काफ़ी लोगों ने अपना विषय रखा था।
जी।
फिर ये निर्णय लिया गया कि ये फंडामेंटल राइट में नहीं लेकर ये directive principle of state policy इसको रखा जाए। जैसे हम जानते हैं आर्टिकल 44, मैं सबकी जानकारी के लिए एक बार पढ़ देना चाहता हूँ। Uniform civil code for the citizens, the state shall endeavour to secure for the citizen a uniform code throughout the territory of India, कि भारत, पूरे भारत में एक समान नागरिक संहिता होनी चाहिए, ये करके ना आर्टिकल 44 में लिखा। इसके बाद में हम जानते हैं कि सुप्रीम कोर्ट ने कई बार, कम से कम 10-12 बार इस विषय को जब जब मामले गए, इस तरह के विषय जब आपस में आ, कुछ इश्यूज थे, फैमिली इश्यूज, डाइवोर्स, एडॉप्शन, तो सुप्रीम कोर्ट ने बार बार कहा कि गवर्नमेंट को, जो भी गवर्नमेंट है, इस विषय पे चर्चा करनी चाहिए और एक कॉमन सिविल कोड लाना चाहिए। मैं आपको एक जजमेंट के बारे में बताऊं, ये भी जो काफ़ी विषय है कि ये कन्फ्लिक्ट होगा, ये होगा। मुझे लगता है हम यदि खुले मन से विषय को सोचें और हम जिस देश में रहते हैं उस देश का बैकग्राउंड क्या था, अपना कॉन्स्टिट्यूशन क्या कहता है। जैसे अपने कॉन्स्टिट्यूशन में तीन मुख्य शब्द जोड़े हुए हैं प्रियम्बल में, सोशलिस्टिक, सेकुलर, डेमोक्रेटिक कंट्री। ये देश का अपना मूलभूत कॉन्स्टिट्यूशन का सिद्धांत है। इसके, इसको हम यदि देखते हैं तो ये जो पर्सनल, अलग अलग जो पर्सनल लॉ है, ये तो हमारे जो बेसिक कॉन्सेप्ट है उसके अगेंस्ट में जाते हैं। तो इसलिए हर व्यक्ति के लिए, हर नागरिक के लिए एक समाज समान संहिता सिविल कोड की ज़रूरत है और सुप्रीम कोर्ट ने बारंबार इसके बारे में बताया है। मैं एक जजमेंट जो सुप्रीम कोर्ट ने दो हज़ार 1995 में दिया था, इस केस का नाम है मिसेस सरला मुदगल, ये क्रिश्चियन महिला थी।
जी।
तो उस जजमेंट में पैराग्राफ 33 में सुप्रीम कोर्ट ने बोला है, article 44 is based on concept of concept that there is no necessary connection between religion and personal law in a civilized society. Article 25 guarantees religious freedom, whereas Article 44 seeks to, dive-, to divest religion f-, from social relations and personal law. Marriage, succession, like matters of secular character cannot be brought within the guarantee enriched under Article 25, 26 and 27. So ये जब सुप्रीम कोर्ट के जब अलग-अलग जजमेंट में ये डायरेक्शन था, तो मुझे नहीं लगता इसमें कोई कॉन्फ्लिक्ट है। हम यदि खुले मन से सोचते हैं और यदि समाते हैं, और मुझे लगता है इस, ये यदि आज की डेट में यूनिफॉर्म सिविल कोड आता है, मुझे लगता है हर रिलीजन, हर कम्युनिटी, सबको इसका बेनिफिट मिलेगा। आज हम जब समान, ये समान उसकी जब बात करते हैं तो ये जो पर्सनल लॉज हैं उसको हम समान, इसके बारे में हम अपना इतना विरोध क्यों? हम अपनी पॉलिटिकल जिनकी आइडेंटिटी है उसको छोड़ के हम यदि इंडिपेंडेंटली उसको देखते हैं तो मुझे लगता है कि हर कोई व्यक्ति यदि इसके गहराई में जाता है तो वो निश्चय इस विषय में अपनी एक राय बना पाएगा। और मुझे नहीं लगता है कि इसमें कोई कोई विरोधाभास है। ये विषय ज़रूरी है। कॉन्स्टिट्यूशन में हमने बोला है कि India is a secular country, और जब सेक्युलर कंट्री है, इसका जब अपना कोई रिलीजन नहीं है, तो <clears throat> इस विषय में हर विषय को अपने विषय छोड़ के, जैसे इसमें विषय क्या रहेंगे, इसमें रहेंगे Marriage, divorce, adoption, guardianship and child custody, maintenance, succession and inheritance. जैसे हम आपको सबको जानकारी, जैसे शाहबानो का जो केस हुआ था उस समय भी ये विषय आया था, तब भी सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि एक मुस्लिम परिवार की एक महिला को उसको क्यों वंचित किया जाए, वो भी इंसान है, उसके भी अपने फंडामेंटल राइट्स हैं, एक महिला को मिलेगा एक को नहीं मिलेगा। तो ये जो विरोधाभास है उसको दूर करने के लिए आज की ये पहले से ही इसकी मांग थी और मुझे लगता है ये सही समय है। और दूसरा, अभी तक बिल का कोई स्वरूप आया नहीं है, लॉ कमीशन ने सबकी राय मांगी है, तो हम आगे बढ़ के सब अपना अपना से दें। अभी तक जैसे न्यूज़ में जैसे है कि करीबन साढ़े चार लाख लोगों ने अपना इसमें वो दिया है, हमने भी दिया है इसमें, तो मुझे लगता है सबको अपने अपने विचार देने चाहिए और मुझे नहीं लगता इसमें कोई विरोधाभास है।
जी प्रोफेसर प्रसन्नजीत विश्वास, जहाँ तक नागरिकों के समान अधिकार की बात है, उन पर जो कानून लागू होते हैं समान रूप से लागू होते हैं। जैसा आप सुभाष चंद्र कयाल ने कहा कि जब इंडिया एक सेकुलर कंट्री है और कोई रिलीजन नहीं है, जब कानून की हम बात करते हैं तो फिर इसमें इतने दिनों तक इसे अटका कर रखना भी ठीक नहीं है। कई बार सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट ने ये कहा है कि यूनिफॉर्म सिविल कोड लाइए, लेकिन किस स्वरूप में आएगा ये अलग बात है। लेकिन क्या आपको लगता नहीं कि ये सही समय है इस पर सोच विचार करने का, इस पर विचार करने का, इसे लागू करने का?
हाँ, हम आज स्वाधीनता के बाद, आज़ादी के बाद पचहत्तर साल तो हो चुका है। पचहत्तर सालों में हमने इस विषय में बहुत सारे कॉन्ट्राडिक्टरी विचारधारा हम देखे हैं। एक विचार के आधार पे सभी विधि को एक साथ समानता दे देना चाहिए, लेकिन विधि में समानता लाने का समय हमको देखना पड़ेगा कि समाज के कौन वर्ग के साथ कौन सा विधि जुड़ा हुआ होते हैं। अभी जब हमारे देश में विवाह पद्धति है, इसमें आप देखते हैं कहीं पुरोहित है, कहीं काजी है या कहीं प्रीस्ट है, या कहीं ट्राइबल समाज में उनके जो पुरोहित होते हैं वो भी है। तो पुरोहित का प्रेजेंस क्या आ, समझाते हैं कि मैरिज में एक रिलीजियस भाव होते हैं। हिंदू मैरिज सिस्टम में अग्नि साक्षी होते हैं, क्रिश्चियन मैरिज सिस्टम में भी एक भाव लिया जाते हैं, सिमिलरली इस्लामिक मैरिज सिस्टम में भी एक भाव लिया जाते हैं। तो ये जो मैरिज का भाव का सिस्टम है जिसके साथ धर्म और अपना विश्वास जुड़ा हुआ है, ये तो अलग-अलग वर्ग का अलग-अलग है। इसको हम एक जगह कर सकते हैं यदि सब लोग एग्री करते हैं, लेकिन ऐसा कंसेंसस तो अभी तक नहीं हुआ है ना पचहत्तर सालों में। तो ये सबसे बड़ी आ, एक आ, समस्या हमारे लिए है। दूसरी बात यही है, जब हम कहते हैं कि कानून सबके लिए समान है, इक्वालिटी बिफोर लॉ या जो कॉन्सेप्ट है वो थोड़ा अच्छा से समझना चाहिए। इक्वालिटी बिफोर लॉ का अर्थ नहीं है कि लॉ एक ही तरह सबके ऊपर एक ही उपाय से, एक ही तरह एक ही उपाय से सबके ऊपर लागू होता है, ऐसा नहीं है इसका अर्थ। लॉ में differentiable, reasonable differences, reasonable differentiate का एक कॉन्सेप्ट होते हैं जिसके तहत हम जांच करते हैं कि किसके ऊपर वो कैसे तरह एप्लीकेबल होगा। अभी खासी समाज में, गारो समाज में मातृतांत्रिक व्यवस्था अभी चालू है। मातृतांत्रिक व्यवस्था को मैंने कैसे पितृतांत्रिक जो हमारे मैरिज लॉ है उसके आधार पे मैं ला सकता हूं, नहीं ला सकता हूं। तो इसलिए मैं Mizoram में भी सुना हूं कि मिजो लोगों का अलग सा मैरिज का पद्धति है, मणिपुरी मैतेई लोगों का, अहोम लोगों का अलग अलग सा मैरिज का पद्धति है। इतना पद्धति को सबको हटा के एक ही लॉ कायम करने का अर्थ क्या होगा कि हम कल्चरल रिलीजियस डिफरेंस को पूरा भूल जा रहे हैं। तो राष्ट्रों का कोई धर्म नहीं होता है, लेकिन लोगों का धर्म होता है, कम्युनिटी का धर्म होता है। राष्ट्रों किसी धर्म को प्राधान्य नहीं दे सकता है। सेकुलरिज्म का अर्थ ही है राष्ट्रों न्यूट्रल रहेगा, लेकिन लोगों ने अपना धर्म, अपना आचार विचार सब पालन करेगा। तो अपना व्यक्तिगत लाइफ में वो कैसे पालन करेगा उसके ऊपर छोड़ देना चाहिए। और इसके आधार पे यदि कोई ब्रॉड कंसेंसस हो गया उसके बाद हम उसको कानूनी तरह से विधिवत रूप से उसको हम पारित कर सकते हैं, लेकिन अभी तक तो कोई कंसेंसस ऐसा नहीं है, ये मैं कहना चाहूंगा।
जी हाँ, आपने तो वही बात कही प्रोफेसर प्रसेनजीत विश्वास कि जैसा चल रहा था वैसा ही ठीक है।
हाँ।
आपके हिसाब से जब तक कोई एकमत ना हो, कंसेंसस ना हो, कोई एक राय ना हो, तब तक इस पर आगे ना बढ़ा जाए, क्योंकि आपने वो उदाहरण भी दिए हैं कि कहाँ कहाँ मुश्किलें आ सकती हैं।
स्वामी जी।
प्रमोद स्वामी जी, आप कुछ बोलना चाहते हैं?
हाँ, देखिए, कॉन्सेंसस की बात जो है वो अपने आप में सही है, लेकिन एक लोकतांत्रिक देश में कॉन्सेंसस बनना ये आ, इतना आसान नहीं है।
जी
तो हमारे यहाँ जो लोकतंत्र है उस लोकतंत्र में ये पद्धति है कि लोकसभा और राज्यसभा में अगर कोई बिल पास हो जाता है तो फिर वो कानून की शक्ल अख्तियार कर लेता है। अब यहाँ एक बहस ये छिड़ रही है कि समान नागरिक संहिता देश में लागू होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए। अभी इससे पहले जो कयाल जी ने कहा कि शाहबानो जो वाला जो केस था, उस शाहबानो केस में जो जजमेंट आया था तो उस उसमें जब जजमेंट में इस बात का जिक्र किया गया था, क्योंकि शाहबानो जी के जो पति थे उन्होंने ये तर्क दिया था कि मुस्लिम मुस्लिम पर्सनल लॉ के तहत उसने दूसरी शादी की है और पहली पहली पत्नी को गुजारा भत्ता देना उनके लिए अनिवार्य नहीं है। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि नहीं, उनको जो गुजारा भत्ता उनको देना पड़ेगा। सुप्रीम कोर्ट ने रायदान दिया, लेकिन उस समय की कांग्रेस सरकार ने तुष्टीकरण की नीति के तहत उस रायदान को, सुप्रीम कोर्ट की रायदान को बदल दिया और उस समय की सरकार ने तुष्टिकरण की नीति के तहत ऐसा किया। हमारी सरकार जो है तुष्टिकरण की नीति के लिए कोई फैसला नहीं कर रही, राष्ट्र हित में हम फैसला कर रहे हैं। दूसरी बात इन्होंने कही राष्ट्र धर्म की, इन्होंने कहा कि लोगों का धर्म होता है लेकिन राष्ट्र का कोई धर्म नहीं होता। लेकिन मैं इनकी बात से यहाँ इत्तेफाक नहीं रखता। मेरा ये मानना है राष्ट्र का एक धर्म है, जहां हमने जन्म लिया उस माटी के प्रति हमारा कर्तव्य है, उस राष्ट्र के प्रति हमारा कर्तव्य है, क्योंकि ये प्राचीन राष्ट्र है, इसकी अपनी एक सभ्यता है, इसकी एक अपनी संस्कृति है। हम इसको भारत माता कह के बुलाते हैं।
जी।
अगर इसमें से आप माता शब्द हटा दे तो भारत सिर्फ भूमि का टुकड़ा रह जाएगा। तो यहाँ, यहाँ इनकी इस बात से मैं थोड़ा डिफर करता हूँ।
ठीक है, ठीक है, इसी बात पर लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक और ब्रेक के बाद इस चर्चा को आगे बढ़ाएंगे। ब्रेक के बाद मुद्दा में आपका स्वागत है। हम बात कर रहे हैं यूनिफॉर्म सिविल कोड की और ये किस तरह से लागू हो, क्योंकि इस पर अब राष्ट्रीय बहस की शुरुआत हो चुकी है। सभी लोगों, लोग इसी बात पर चर्चा कर रहे हैं। अब रमन झा जी, आपको, आपने कई समस्याएं गिनाई और आपको लगता है कि इन समस्याओं को बिना इन समस्याओं के समाधान के इस पर आगे नहीं बढ़ा जा सकता, लेकिन आपकी पार्टी की आज दिल्ली में एक बैठक हो रही है और इसी पर मंथन हो रहा है। क्या राय लेकर आप लोग जाएंगे? आप तो बीच-बीच में ये भी सवाल खड़े कर रहे हैं कि ये सिर्फ दिखावा कर रही है बीजेपी, इसे लागू करेगी कि नहीं, ये भी ठीक नहीं है।
देखिए, आपने कहा कि हमारी पार्टी की मंथन चल रही है और इसमें क्या निर्णय होगा यह तो हम बाद में बताएंगे, लेकिन सबसे बड़ी बात है कि अभी हमारे स्वामी जी ने कहा है, भाजपा के प्रवक्ता हैं, वरिष्ठ प्रवक्ता हैं, उन्होंने कहा है कि मोदी जी ने, हमारे प्रधानमंत्री ने कहा है कि एक देश में दो कानून, एक परिवार में दो कानून नहीं हो सकता, बड़े भाई के लिए कोई और कानून, दूसरे भाई के लिए कोई और कानून। और साथ ही उन्होंने कहा कि यह देश शरीयत कानून के हिसाब से नहीं चलेगा। ठीक कहा है इन्होंने, क्योंकि शरीयत कानून के हिसाब से यह देश नहीं चलेगा, यह देश चलेगा भारत के संविधान के हिसाब से, और जो हम कहते आ रहे हैं। दूसरी बात है कि इस देश में आरएसएस का, हिंदू विश्व हिंदू परिषद, देश के सभी साधु संतों का, देश के हमारे भारतीय जनता पार्टी का एक सपना है, और ये इनका एक सपना है कि इस राष्ट्र को हिंदू राष्ट्र बनाया जाए। और अगर भारत हिंदू राष्ट्र बनता है, तब अगर ये बनाते हैं भारत को हिंदू राष्ट्र, अगर इनकी मंशा है, इच्छा है और ये चाहते हैं, तो अगर ये हिंदू राष्ट्र बनाते हैं देश को, तो यह देश को बताया आज टीवी पे कि यह राष्ट्र हिंदू कानून के तहत चलेगा या फिर ये ucc के तहत चलेगा।
यानी आप ये कह रहे हैं कि सभी को जी
माने नहीं, आप या तो आप ये तो या तो आप ucc के जरिए मान रहे हैं कि यह देश एक धर्मनिरपेक्ष देश है, इसमें सभी धर्म के लोग हैं, अनेकता का देश है, इस देश में सभी को साथ लेके चलना होगा और सबके लिए कानून बने। या फिर ये कहना बंद कर दे कि ये जो हिंदू राष्ट्र की मांग करते हैं और साधु संत जो इनके जो इनके समर्थक हैं, जो कहते रहते हैं कि भारत को हिंदू राष्ट्र बनाया जाए, हिंदू राष्ट्र बनाया जाए, फिर हिंदू राष्ट्र के तहत हिंदू कानून उनके तहत देश चलेगा। दोनों में से कहीं ना कहीं ये झूठ बोल रहे हैं। ये कहाँ झूठ बोल रहे हैं यह बताएं देश को।
जी। हिंद जी।
दूसरी चीज दूसरी चीज उन्होंने कहा कि भारत का राष्ट्र है, भारत राष्ट्र का धर्म नहीं होता या भारत राष्ट्र का धर्म होता है। भारत अपने आप में एक धर्म है, क्योंकि माँ, उन्होंने कहा कि भारत माँ बोल के पुकारते हैं। अब माँ माँ का माँ के लिए कोई भेदभाव नहीं होता।
तो इसे एक ही कानून से चलने दीजिए ना।
माँ का बेटा हो या बेटी, बड़ा हो या छोटा, बेटा लंगड़ा हो या दौड़ने वाला, सबको एक समान नजरों से देखती है। और जिस देश में जो भारत माँ सब बच्चों को एक साथ देखती है, वहाँ एक धर्म और एक राष्ट्र की बात कैसे कर सकते हैं? ये एक धर्म का राष्ट्र हो ही नहीं सकता। तो ये माने आज कि इनकी सरकार ने या इन लोगों ने आरएसएस का सपना को, विश्व हिंदू परिषद के सपना को, इस देश के साधु संतों के सपना को दरकिनार किया है और आज ये माना है कि ये धर्म राष्ट्र सेकुलर राष्ट्र है और इसी के जरिए ये यूनिफॉर्म सिविल कोड के जरिए ये इस चीज़ को साबित करना चाहते हैं।
आप
ये माने या फिर या फिर कहना बंद करें कि भारत हिंदू राष्ट्र है।
जी ठीक है, ठीक है। अब सुभाष जी के पास जाएंगे, लेकिन प्रमोद स्वामी जी, जी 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 आप उत्तर दे दीजिए।
मैं मैं उत्तर दे दूं, सवाल किए। हाँ, रमन जी ने कुछ प्रश्न किए और आरएसएस का भी नाम इन्होंने लिया। हालांकि यहाँ आरएसएस के नाम लेने की कोई आवश्यकता नहीं थी, लेकिन फिर भी अगर जिक्र छेड़ दिया है तो मैं कहना चाहूँगा कि आरएसएस का नाम अगर इन्होंने लिया है तो उस नाम को पूरा पूरा समझ लीजिए। वहाँ कोई हिंदू स्वयं सेवक संघ नहीं लिखा है, वहाँ लिखा है राष्ट्रीय स्वयं सेवक संघ।
नहीं तो राष्ट्रीय सेवक संघ का एक चीज नहीं, एक ही चीज पूछता आपसे, राष्ट्रीय सेवक संघ का ये सपना रहा है कि नहीं ये भारत राष्ट्र हिंदू राष्ट्र हो?
मैं मैं मैं, मैं उत्तर मैं उत्तर दे देता हूँ। मैं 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 मैं
लेकिन यहाँ तो सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट ने कई
मैं सुप्रीम कोर्ट
मेरे को
बार कहा है।
का बात नहीं कर रहा, मैं
जी
मैं मैं मैं
आरएसएस, भारतीय
तो आप लोग
मैं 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 बता मैं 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 जवाब, आपने सवाल किया, मैं जवाब दे देता हूँ,
जनता पार्टी ये कहें, साधु संतों की बात को ये माने या दरकिनार कर दें,
जी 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 जवाब सुन लीजिए, उसके बाद हम सुभाष जी के पास जाएंगे।
थोड़ा धीरे धीरे रख ली। आ, मैंने कहा राष्ट्रीय स्वयं सेवक संघ, और वहाँ राष्ट्रीय स्वयं सेवक संघ में जो वंदना की जाती है, आराधना की जाती है, वो भारत माता की की जाती है।
एकदम सही है।
तो हमा, हमारा किसी मंथ और मजहब से कोई विरोध नहीं है, और हमारा मानना है कि इस भूमि पर जिसने जन्म लिया, जो इस भारत की भूमि को अपनी माता मानता है और जो इस भूमि के प्रति जो हमारा जो कर्तव्य है उस पालन का पालन करता है, और हमारा जो एक इतिहास है, हमारी एक सभ्यता है, हमारी जो संस्कृति है, हमारे जो नेशनल हीरोज है, उनको जो सम्मान देता है, और इस माटी में, इस माटी की खुशबू में जो अपनी इस माटी की सुगंध को जो महसूस करता है, वो ही वही सच्चा राष्ट्रभक्त है। अब जैसे मैं इनकी बात को ये कहना चाहूंगा कि हाँ हाँ मैं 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 ये कहना चाहूंगा कि आज
नहीं, आपके बात से हम सहमत है, एकदम सही में वही सच्चा राष्ट्रभक्त है।
जी
जैसे मैं, मैं नहीं, ये हिंदू राष्ट्र तो है ही
खाली आप ये कहिए कि भारत को हिंदू राष्ट्र की परिकल्पना मानते हैं या नहीं मानते हैं?
जी
है, ये प्राचीन प्राचीन राष्ट्र है।
कैसे हिंदू राष्ट्र है? कहीं नहीं, प्राचीन राष्ट्र है, इसी प्राचीन में सनातन है।
नहीं, सनातन देखिए, सनातन सनातन तो प्राचीन है, सनातन प्राचीन आदि है, अनंत है,
देखिए सनातन तो तब तो फिर आप सुनिए, अगर आप कहें तो इस्लाम कब आया,
जी
आदि अनंत है।
ईसाइज्म
हिंदू राष्ट्र विषय
उसके बाद
कब आया, अलग बात है।
नहीं है, विषय
में विभिन्न
आप हिंदू राष्ट्र की बात
है
आक्रमण आए और इस देश को इस,
कीजिए, आप
यूनिफॉर्म सिविल कोड।
मैं मैं आपकी बात को कंप्लीट कर
हिंदू राष्ट्र की बात कीजिए।
जी
मैं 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 नहीं मैं मैं मैं, मैं झा जी मैं सिर्फ एक सेकंड
नेपाल हिंदू राष्ट्र था कि नहीं? आज सेकुलर राष्ट्र हो गया है।
नहीं, बस एक सेकंड हो ही गए।
लूंगा, एक सेकंड में अपनी बात में मैं, हाँ, मैं सिर्फ ये कहना चाहूंगा कि ये प्राचीन राष्ट्र है और इस राष्ट्र की अपनी सभ्यता संस्कृति है और सनाती, सनातन जो है वो प्राचीन धर्म है। लेकिन अब आपकी बात का उत्तर दे रहा हूं कि अब जो भारत जो है, भारत, भारत जो अब जो भारत जो चल रहा है वो संविधान से, संविधान में इस बात का जब हम शपथ लेकर के कोई भी सरकार आती है तो मोदी जी भी कहते हैं कि सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वास, और सरकार चलेगी तो संविधान से चलेगी,
जी,
एकदम नहीं, एक मिनट, एक
इसीलिए तो कानून
सरकार आप चला रहे हैं संविधान के हिसाब
मिनट, एक मिनट,
लेकर आए हैं।
से।
एक मिनट, सही बात है।
हाँ।
अब आप यह कह दीजिए कि आपकी मंशा इस देश को हिंदू राष्ट्र बनाने की नहीं, यह सेकुलर राष्ट्र है।
जी ठीक है, ठीक है। नहीं रमन जी, रमन जी, रमन जी आगे बढ़ते हैं। नहीं रमन जी आगे बढ़ते हैं।
नहीं, ये तो ये हिंदू राष्ट्र है
नहीं रमन जी, नहीं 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 नहीं
मानिए आप सेकुलर राष्ट्र, अब मानिए
ही, इसको बनाने की
नहीं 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 नहीं
आप सेकुलर राष्ट्र है और यहाँ हिंदू राष्ट्र
आवश्यकता क्या है?
नहीं
विभिन्न आक्रांताओं ने
की कोई जरूरत नहीं है, कैसे है?
रमन जी, रमन जी आपको जवाब मिला।
हमारी सभ्यता और
नहीं
नहीं, अगर तो फिर इस देश को हिंदू नियम के हिसाब से चलाइए।
संस्कृति को मिटाने का प्रयास किया, लेकिन ये भारत की सभ्यता और संस्कृति है
अगर ये हिंदू राष्ट्र, सुनिए,
हो गया, हो गया, हो गया,
जो आज भी जिसका परचम लहरा रहा है।
पाकिस्तान इस्लामिक राष्ट्र है, पाकिस्तान इस्लामिक राष्ट्र है और शरीयत से चलता है।
हो गया रमन जी।
नहीं, यहाँ आक्रमण किसने किया?
अगर ये हिंदू राष्ट्र है, अखंडता नहीं किया तो हम कहाँ जा रहे हैं अगर कहते
आक्रांताओं ने किया ना। सनातन तो किसी के ऊपर आक्रमण करने नहीं किया।
चलिए आगे बढ़ते
तो,
सनातन धर्म पुराना है, अगर
हैं।
तो फिर तो वही मैं
आप किया
चलिए आ, आप
कह रहा हूं, तो
तो कहते सब
लोग, आप लोग बंद
फिर
सनातन है।
कीजिए, बंद कीजिए, बंद कीजिए, बंद
फिर अंतर क्या रहेगा? आपकी
सनातन में,
कीजिए। नहीं नहीं रमन जी, रमन जी,
मेरी बात एक ही है।
सनातन में आप चींटी
रमन जी, रमन जी,
हाँ, एक ही है, एक ही है, एक ही है।
से लेकर हाथी का, अग्नि से लेकर वायु का पूजा होता है।
आपकी मेरी बात एक ही है, एक ही है बात।
रमन जी
सनातन सब सनातनी है,
जी
हाँ ठीक है, आप नहीं, हाँ तो वही है, तो
अगर आप माने तो सब
जी
सनातन तो, आ, तो हम कब मना कर रहे हैं?
सनातनी है। सनातन धर्म में आप हिंदू लॉ है, हम कहते हैं सनातन धर्म है, हिंदू लॉ है,
मैं तो ये कहता हूं उनका भी धर्मांतरण किया गया और हिंदू जो हमारे मुस्लिम भाई हैं उनका भी डीएनए एक ही है।
ठीक है, ठीक है, ठीक है
हो सकता है।
हाँ,
तो आप
प्रमोद जी, हो गया, हो
डीएनए
मानिए तो अपना,
गया, हो गया,
तो एक ही है।
तो फिर अगर कोई हिंदू, अगर कोई हिंदू लड़का हिंदू मुसलमान लड़की
आगे बढ़ते हैं।
आज इंडोनेशिया है, देखिए देखिए
से या मुस्लिम लड़का हिंदू, फिर लव जिहाद क्यों कहते हैं आप?
नहीं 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 नहीं
देखिए,
अगर एक ही डीएनए है,
नहीं, चर्चा को आगे बढ़ाएंगे, बस एक ही
पथ
एक
मुद्दा है हमारे पास,
देखिए,
ही डीएनए है तो आप लव
uniform civil code,
उपासना
जिहाद क्यों कहते हो?
uniform civil code, uniform civil code,
पद्धति भिन्न भिन्न हो सकती है, उपासना पद्धति
love जिहाद को अगर
कितना
भिन्न भिन्न हो सकती है,
एक ही डीएनए है,
कितना संभावना है यूनिफॉर्म सिविल कोड
लेकिन राष्ट्र जो है,
अगर एक ही डीएनए है
की? सुभाष जी,
राष्ट्र के प्रति जो कर्तव्य है उसका पालन
तो लव जिहाद को आप मान,
सुभाष जी,
करना।
एक ही डीएनए है तो लव जिहाद को मानते हैं?
सुभाष जी, सुभाष जी, बार बार ये कहा जा रहा है कि ये इस, आ, इस, इस स्वरूप में लागू करने लायक नहीं है। रमन झा जी भी कह रहे हैं कि कई सारी बातें हैं, इस पर आम राय बनाना संभव नहीं है। प्रोफेसर संभव हो सकता है, पता नहीं वो क्या चाहते हैं।
नहीं, संभव नहीं, ऐसा नहीं है, संभव हो सकता है। ये सरकार की निष्ठा होनी चाहिए कि लोगों को, को, को मनसा, सरकार की निष्ठा होनी चाहिए, संभव क्यों नहीं है?
जी, उन मंशा पर सवाल खड़ा करते हैं। प्रसन्नजीत विश्वास कह रहे हैं कि सब, आ, सब बातों को ध्यान में रखना चाहिए, लेकिन ये लागू कैसे होगा, कितना कठिन लग रहा है आपको?
देखिए, इस विषय में मैं सुप्रीम कोर्ट का एक दो पैराग्राफ वो मैं पढ़ना चाहता हूँ। मुझे लगता है ये पढ़ने के बाद में सबकी जो भी मिसकंसेप्शन है वो सब दूर हो जाएंगे। मैंने पहले भी इसका कोट किया था। 1995 में सुप्रीम कोर्ट के बेंच ने 10/5/1995 को एक जजमेंट में, मैं दो पैराग्राफ पढ़ता हूँ।
जी जी।
One wonder how long it will take government to, to today to implement the mandate of uh, framers of the Constitution under Article 14 of the Constitution of India. Traditional Hindu law, personal law of Hindus governing inheritance, succession and marriage was given go by back in 1955-56. By codifying the same, there is no justification whatsoever in delaying indefinitely the introduction of uniform, uniform personal law in country. Article 44 is based on concept of concept. There is no necessity connection between religion and personal law in a civil society.
इसका, इसको हम जब ठीक से पढ़ें, जब 1955 में हमें पता है कि हिंदू के जितने भी लॉज थे उनको कोडिफाई किया गया था, उस समय भी इसका काफ़ी विरोध हुआ था, लेकिन उसमें ज़रूरत थी और ये जो रिफॉर्म की ज़रूरत थी, तो ये विषय आज का नहीं है। ये नाइन जब हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के प्रणेताओं ने ये विषय जब उनके सामने जब आया था उसमें भी ये चला था, उसमें भी उसके विरोध हुए थे, इसलिए इसको आर्टिकल 44 के बाद में रखा था कि हर जो भी गवर्नमेंट आएगी वो इस पर सीरियसली डिस्कशन करके इसको करेगी। और सुप्रीम कोर्ट ने बार बार इस विषय को कहा है। तो अब जब 1955-56 में जब हिंदू लॉ जो थे उनको जब कोडिफाई किया था, उसमें भी एक इस तरह की समस्याएं थी, काफ़ी विरोध था इसका, लेकिन फिर भी लोगों ने इसको एडॉप्ट किया। तो मुझे नहीं लगता है कि यदि हम अब जैसे लॉ कमीशन ने लोगों की राय मांगी है, करीबन पाँच लाख लोगों ने अपनी राय दी है, तो कंसेंसस उसके जो भी कंसेंसस निकलेंगे या जो मेजोरिटी आएगा वो बिल बन के सबके सामने आएगा।
जी।
और ये एक नहीं है कि बिल आने के साथ में ये पास हो जाएगा, इसमें भी पार्लियामेंट में डिस्कशन होगी। और जब हम एक डेमोक्रेटिक कंट्री की बात करते हैं, कोई भी विषय कोई भी गवर्नमेंट चाहे तो उस कोई चाहने से उसका नहीं होगा, उसकी इच्छा होनी पड़ेगी कि उसको विषय को हम आगे लेके जाए।
जी।
और आज जो जो विषय हमारे सामने है, सुप्रीम कोर्ट ने बार बार कहा है, और ये आज का जब हम दो महिलाओं के, एक मुस्लिम महिला और हिंदू महिला के जब हम उनको जब उनके कंपेरिजन करते हैं, एक के साथ अन्याय हो रहा है, दूसरे के साथ नहीं हो रहा है, तो ये हम आंखें मूंद के कब तक हम बैठे रहेंगे?
जी, आंखें मूंद कर कब तक बैठे रहेंगे?
और क, क, कभी तो अपने को इसमें कुछ स्टेप्स लेने पड़ेंगे, और आज लिया है, इसको आपको सबको सबको आगे बढ़ना चाहिए इस विषय में।
जी। जी। लेने पड़ेंगे, स्टेप्स लेने पड़ेंगे। आ, जी। आ, क्योंकि जो कॉन्स्टिट्यूशनल सेफगार्ड की बात होती है तो लोगों के मानवाधिकार है उसकी सेफगार्ड की भी बात आती है। प्रोफेसर प्रसेनजीत विश्वास, कई बार हम देखते हैं ये जो डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स हैं ये एक सेट है और इसमें जो जो भी बातें कही गई हैं, समान अधिकार की बात कही है, हमारे ड्यूटीज़ के बारे में कही गई हैं, और उसी तरह के कानून बने भी हैं। मैं कुछ कानून जो है बने हैं डायरेक्टिव प्रिंसिपल को निकाल कर उसको थोड़ा सा मैं आपको पढ़ के बताता हूँ। The minimum wages act 1948, child labour prohibition and regulation act 1986, maternity benefit benefit act 1961, equal remuneration act 1976 और इसी तरह के बहुत सारे एक्ट बने हैं। Integrated rural development programme 1978, Jawahar Rozgar Yojana 1989, Swarna Jayanti Gram Swarozgar Yojana 1999, Sampoorna Gram Rozgar Yojana, बहुत सारे ऐसे कानून हैं, लेबर कानून हैं, लैंड रिफॉर्म कानून हैं जो डायरेक्टिव प्रिंसिपल से निकलकर सामने आए हैं।
पॉस्को है।
और इसी तरह के डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स में यूनिफॉर्म सिविल कोड भी एक है। यूनिफॉर्म सिविल कोड कब तक डायरेक्टिव प्रिंसिपल में ही रहेगा या इसे पॉलिसी या एक्ट के रूप में हम देखेंगे? क्या लगता है आपको कि ये भी डायरेक्टिव प्रिंसिपल से निकलकर एक कानून बनकर सामने आएगा, सब लोगों के हित में होगा, या आपको नजर आता है कि राह बड़ी कठिन है?
नहीं, डायरेक्टिव प्रिंसिपल में जो बात कहा गया यूनिफॉर्म सिविल कोड के बारे में, इसका अर्थ है कि पर्सनल लॉ को हम संस्कार करेंगे, ऐसे संस्कार करेंगे कि किसी का प्रति कोई वैषम्य, डिस्क्रिमिनेशन ना हो, नॉन डिस्क्रिमिनेशन इसका अर्थ है। तो अभी अलग-अलग पर्सनल लॉ पे जहां पे समस्या है डिस्क्रिमिनेशन का, हम पर्सनल लॉ को रिफॉर्म करें, लेकिन इसका अर्थ नहीं है कि सब पर्सनल लॉ को एक यूनिफॉर्म कोड के अंडर में हम लेके चले आए। तो यूनिफॉर्म सिविल कोड का बारे में आर्टिकल 44 में क्लियरली कहा गया कि हम पर्सनल लॉ को रिफॉर्म करें, लेकिन ये नहीं कहा कि सब पर्सनल लॉ को एबोलिश करके हम एक ही जगह इसको लेके आए।
जी।
ये एक बहुत बड़ा बात है जो इक्कीसवां लॉ कमीशन का रिपोर्ट में कहा गया। इक्कीसवां लॉ कमीशन का रिपोर्ट 2018 में पब्लिश हुआ, उसमें ये बात कहा गया। दूसरा बात यही है, जो हम हिंदू कोड बिल को एबोलिश किया था 1955-1956 में, इसका पीछे क्या था? हिंदू समाज को संस्कार करने का एक भावना था, वो हिंदुओं से ही आया था। और आमतौर पे हिंदुओं ने चाहता था कि हमारे हिंदू जो पुराना रीति पद्धति है उसका थोड़ा मॉडर्नाइजेशन हो जाए, उसको हम थोड़ा संस्कार करें। अभी किसी कम्युनिटी का अंदर से ये बात उभर के आना चाहिए, हम बाहर से ये बात को उसके ऊपर इम्पोज नहीं करना ठीक रहेगा भारत के जैसा देश में, क्योंकि ऐसा इम्पोज करने से उसका विरोध जो होता है तब क्या होता है, हमारे जो भारत की आ, संगति है, भारत की जो एकता है उसमें असर होता है। जैसे देखिए सीए के साथ जैसे हुआ है, तो हमको थोड़ा सोच बोझ के ये काम करना चाहिए, कंसेंसस बनाने के लिए हमको टाइम लेना चाहिए। हर विषय को लेके इंट्रिकेट तरह हमको आ, हमको तर्क करना चाहिए, हमको एक मानसिकता पैदा करना पड़ेगा, उसके तहत हमको संस्कार के प्रति जाना चाहिए। पहले ही हम एक यूनिफाइड कर देंगे ऐसा एजेंडा लेके आ, चलना शायद ठीक नहीं है, ये बहुत ही गंभीर मुद्दा बन जाएगा और इसको लेके इतना आ, होई हल्ला करने का भी कोई जरूरत नहीं है। ठीक है, ये हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में है, हमको अटेम्प्ट लेना है। कॉन्स्टिट्यूशन ये कहता है कि हमको प्रयास करना है, वो प्रयास करने का बातचीत अभी जारी करना ठीक रहेगा। इससे ज्यादा आगे जाके हम इसको कोडिफाई कर लेंगे, हम आइन विधि को पारित कर लेंगे, इतने दूर तक सोचने का एजेंडा इतने इस समय प्रिपेयर करने के लिए इतना कोई अर्जेंसी होने का तो बात नहीं है, क्योंकि हमारे हाथ में बहुत सारे अर्जेंट एजेंडा है, वो सब हमको अभी आ, देखना शायद उचित रहेगा।
जी। जी।
और सब अर्जेंट एजेंडा के तहत जो करना है वो हमको करना है। ucc कोई अर्जेंट एजेंडा इस समय नहीं बन सकता है। ये, ये मेरा सुचिंतित राय है।
जी, ठीक है, ठीक है, ठीक है। आपकी राय बिल्कुल साफ है प्रोफेसर प्रसेनजीत विश्वास। आप, आप, आप जो कह रहे हैं वो बिल्कुल समझ में आ रहा है कि कोई अर्जेंसी नहीं है, बहुत सारे मुद्दे हैं, इस पर आगे बढ़ा जाए। लेकिन फिलहाल जब ये राष्ट्रीय बहस शुरू हुई है तो इस पर भी हम चर्चा कर रहे हैं और इस पर थोड़ा आगे बढ़ेंगे, लेकिन इससे पहले ले लेना होगा छोटा सा एक ब्रेक।
ब्रेक के बाद मुद्दा में आपका फिर से स्वागत है। यूनिफॉर्म सिविल कोड कैसे लागू होगा, कितना संभव है, या फिर ये सिर्फ लोगों की राय तक ही सीमित रहेगा, ये लागू नहीं होगा। आ, ब्रेक में जाने से पहले प्रोफेसर प्रसेनजीत विश्वास ने कहा कि कोई इतनी बड़ी अर्जेंसी तो नहीं है, लेकिन फिर भी जब इस पर बहस हो रही है तो बात करना भी ज़रूरी है। सुभाष कियाल साहब, हमारे पास समय की कमी है, लेकिन जिस तरह से उन्होंने कहा कि जब शुरुआत में हिंदू जो कोड है जिसको जिसके आधार पर कोर्ट अपना निर्णय निर्णय सुनाता है, उसमें भी जो सुधार हुए या जो रिफॉर्म्स किए गए हैं, तो उसमें उनके प्रतिनिधियों ने आगे बढ़कर ये किया। लेकिन यहाँ पर हम देख रहे हैं कि जो मुस्लिम के बारे में बात हो रही है, मुसलमानों के बारे में बात हो रही है, इसी कानून के तहत जिनको ज़्यादा चिंता है, आज इसी बात पर चर्चा हो रही है, वो इसका विरोध कर रहे हैं। तो क्या ये बात सही है कि जो हिंदू पक्ष है वो वो खुद ही चाहता था इसमें रिफॉर्म करने के लिए, इसलिए उसमें रिफॉर्म हो पाया, और ये कठिन इसलिए है क्योंकि आज मुस्लिम समुदाय इसका विरोध कर रहा है, वो नहीं चाहता है कि इसमें कोई छेड़छाड़ किया जाए।
मुझे नहीं लगता है किसी का विरोध है इसमें। और ये हम किस एंगल से देख रहे हैं, यदि हम किसी पॉलिटिकल पार्टी के हम यदि सदस्य हैं तो पार्टी पॉलिटिकल पार्टी की जो विचारधारा रहेगी उसके उस चश्मे से वो देखेंगे उसको। यहाँ ज़रूरत है कि जो समाज के विभिन्न तबके के लोग हैं उनके साथ कितना भेदभाव हो रहा है, ये ध्यान रखना पड़ेगा। और कॉन्स्टिट्यूशन को क्या बताता है, हम जब सुप्रीम कोर्ट के सारे जजमेंट देखते हैं, अलग अलग विषय थे, क्रिश्चियन लोगों ने भी केस किया था, उनका इनहेरिटेंस का विषय था, एडोप्शन का था। जब सुप्रीम कोर्ट ने देखा कि समाज का एक तबके को बेनिफिट मिल रहा है, दूसरे को नहीं मिल रहा है। अब जैसे शाहबानो का केस है, उनको गुजारा भत्ता देने से मना कर दिया, क्योंकि इस्लाम की शरीयत में किस में ये कि दूसरी वाइफ को, पहली वाइफ को यदि दूसरी शादी कर ले तो पहली वाइफ को गुजारा भत्ता देने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन उसी तरह से एक जब हिंदू महिला रहती है उसको मेंटेनेंस मिलता है। आर्टिकल सेक्शन 125 सीआरपीसी वो वो किसी को साथ भेदभाव नहीं करता है। जब ये सुप्रीम कोर्ट ने जजमेंट दिया था उसका आधार था 125 सीआरपीसी, लेकिन उसके बाद उस समय की जो गवर्नमेंट थी उसने उसको नलीफाई कर दिया, तो वो वंचित हो गए। फिर एक अलग से कानून लाया गया, उसके तहत कुछ लोगों को मिला। तो ये जो भेदभाव चल रहा है, मुझे लगता है आर्टिकल 44 का क्रियान्वयन पहले हो जाना चाहिए था। आज जब एक प्रोसेस चल रहा है, मुझे लगता है सबको इसमें सहयोग करना चाहिए और एक इंडिपेंडेंट अपनी धारणा दे के उसमें आगे बढ़ना चाहिए। और इसमें जो अपना पॉलिटिकल विचारधारा सबकी अलग अलग हो सकती है, सबका किसी का विरोध, लेकिन मुझे एक चीज़ समझ में नहीं आ रहा है, जब लॉ कमीशन ने अपना सबसे विचार मांगा है, पाँच लोग लोगों ने दिया है, तो उसमें अभी तो अपने पास जानकारी कितने मुस्लिम लोगों ने दिया है, कितने क्रिश्चियन लोगों ने दिया है, या हिंदू लोगों ने दिया है, इसकी किसी के पास जानकारी नहीं है, तो हम कैसे कह सकते हैं इसका विरोध हो रहा है।
जी।
और जो हमने जो देख रहे हैं टीवीज़ में और जिन्हों ये मैक्सिमम लोगों ये जो किसी न किसी पॉलिटिकल पार्टी से जुड़े हुए लोग हैं, तो उन अपना अपना एक आइडियोलॉजी है उसके साथ आगे बढ़ रहे हैं।
जी।
तो मुझे लगता है कि इंडिपेंडेंस अपने को एक इंडिपेंडेंट चश्मे से उसको देखना चाहिए।
जी।
और कहीं पे इसका विरोध है, जैसे अभी प्रोफेसर साहब ने बताया कि नॉर्थ ईस्ट में अलग है, तो हर कम्युनिटी से हमको बातचीत करनी पड़ेगी और ऐसा नहीं है कि किस, किसी से मांगा नहीं, सबसे ओपनली मांगा गया है। जिसका जो भी होगा उसके बाद में जब उसका बिल का स्वरूप आएगा उस पर डिस्कशन होगी, हम अपनी राय रख सकते हैं, हम आगे बढ़ सकते हैं।
जी रमन जी, रमन जी, रमन जी,
शुरू।
देखिए, कयाल साहब ने कहा है तो सभी यही चाहते हैं कि सभी धर्मों के लोगों के साथ, जो हमारे लॉ कमीशन ने भी कहा है, सभी राज्यों के लोगों के साथ बात हो, बात होने के बाद जो निष्कर्ष निकल के आता है उस पर एक बहस हो। आज के स्थिति पे इस पर जोर ज़बरदस्ती थोपना कि हम यूनिफॉर्म सिविल कोड लेके आ रहे हैं और थोप रहे हैं, और इसमें क्या क्या है, आप यूनिफॉर्म सिविल कोड में क्या लेके आ रहे हैं, समान नागरिकता कानून को आप कितने प्रबल बना रहे हैं, यह लोगों को कितने कितने दूर तक लोगों को जाएगा कि इसमें सिर्फ शादी, तलाक, बच्चों का जन्म, सक्सेशन, जो विषय बोलते हैं वारिस, यही है, या इससे ज़्यादा आप अधिकार दे रहे हैं इस कानून के तहत लोगों को, या लोगों की हाँ समान अधिकार दे रहे हैं, जिसमें क्या आप S C S T act हटा रहे हैं, नहीं हटा रहे हैं या हटा रहे हैं, ये सब चीज़ देखना है।
समान अधिकार दे रहे हैं, उस पर राय आएगी तो उस पर विचार करेंगे।
हाँ नहीं वही है, वो ये विचार की चीज़ है, हम ही नहीं चाहते हैं। दूसरी चीज़ है कि सरकार की मंशा, हमने पहले भी कहा और अभी भी कह रहे हैं कि सरकार की मंशा अगर नीयत क्लियर हो तो नौ साल से भाजपा की सरकार थी, इस पर वो काम करना शुरू कर देता। लेकिन अब वो जब वो देख रही है कि वो राज्यों में उनकी हार सुनिश्चित होती चली जा रही है, वे हारते चले जा रहे हैं, तो इस तरह के कानून को लेकर आकर लोगों में भ्रमण लोगों को भ्रमित करने की कोशिश करते हैं।
जी रमन जी, रमन जी, तो क्या आपको लगता है कि आने वाले दिनों में ये एक बहुत बड़ा मुद्दा हो गया आपके लिए भी, आपका भी एक सिर दर्द हो गया है?
नहीं नहीं नहीं, अगर आम राय बने, अगर आ, नहीं आम सिरदर्द की कोई बात नहीं, अगर आम राय बने, लोगों तक तो हम जाएं और लोग अगर इसका समर्थन करते हैं तो इसमें आपत्ति की क्या बात है।
जी।
कयाल साहब ने कहा कि राजनीतिक पार्टी के लोग अपने अपने चश्मे से देखते हैं, तो देखिए यह देश राजनीतिक पार्टी के जीत या हार, चाहे कोई कांग्रेस हो, बीजेपी हो, सीपीएम हो, सीपीआई हो, कोई भी दल हो, या आप भी किसी न किसी पार्टी को वोट देते होंगे, आपका समर्थन होगा किसी पार्टी को, वो अलग चीज़ है, आप उसकी विचारधारा से सहमत होते होंगे। तो यह देश विचारी राजनीतिक विचारधाराओं से भी चलता है।
जी आखिरी कमेंट प्रमोद स्वामी, समय नहीं है जी।
अब हाँ, नहीं, मेरे एक चीज़ और बता दूं, और प्रमोद जी से भी मेरा एक सवाल है। प्रमोद जी ने कहा कि आर्टिकल 370 इस देश से हमने हटा दिया, तो सीधा सा एक सवाल है, क्या भारत के संविधान से आर्टिकल 370 ए हटा दिया गया है?
चलिए आखिरी आखिरी कमेंट प्रमोद स्वामी जी, बहुत कम समय है, संक्षिप्त में दीजिएगा।
बता दें कि आर्टिकल 370 हटाया गया ना, अभी भी लागू है।
हाँ, आज का जो मूल विषय जो चर्चा का था समान नागरिक संहिता, तो उस पर हम लोगों का सिर्फ यही कहना है कि ये ये देश जो है, इस देश में दोहरी व्यवस्था नहीं हो सकती, एक व्यवस्था होनी चाहिए जिस व्यवस्था के तहत देश चलता है। और जो भारत का जो देश, भारत में जो भी कानून बनता है या कोई भी नीति बनती है वो संविधान के तहत बनती है और parliament is a supreme authority. तो इसके अलावा भी लोगों से भी राय मानी मांगी गई है और पार्लियामेंट में जब ये बिल आएगा और उस पर बहस होगी तो कांग्रेस पार्टी या अन्य राजनीतिक दल उनके पास में भी सुझाव देने के लिए आ, समय मिलेगा, वो भी चर्चा में भाग लेंगे और उस समय अगर वो पॉजिटिव सुझाव देते हैं तो निश्चित रूप से सरकार ग्रहण करेगी, लेकिन उनको तुष्टिकरण की नीति से ऊपर उठ करके
मैंने इस देश को
जी ठीक है, अब इसी इसी
राष्ट्रहित में राष्ट्रहित में
इस देश को धर्म
इसी बात
इसमें निर्णय
को, हिंदू धर्म,
पर इस
लेना पड़ेगा,
भारत,
कार्यक्रम को समाप्त करना
राष्ट्रहित में
हिंदू राष्ट्र है को
होगा क्योंकि हमारे
इस पर निर्णय लेना पड़ेगा।
बनाने का सपना आपके पास है या छोड़ दिया?
पास समय नहीं है।
आप बताइए कि आपने हिंदू भारत का सपना रखा है या छोड़ दिया?
दोनों बातें हैं, एक तरफ राय बनाने की बात की जा रही है और दूसरा पक्ष को ये डर लग रहा है कि ये राय अगर बन जाती है तो उसका
भारत को हिंदू राष्ट्र बनाएंगे या नहीं बनाएंगे बताइए।
हिंदू राष्ट्र है ही है,
कैसे बनाइए फिर हिंदू लोग के हिसाब से देश को चलाइए।
समर्थन करेगा, लेकिन आने वाले दिनों में ये क्या
सना,
ucc की जरूरत क्या है?
स्वरूप लेगा ये देखने वाली बात होगी, क्योंकि अभी तक
सनातन प्राचीन राष्ट्र
ucc की
ड्राफ्ट सामने नहीं आया
है,
जरूरत क्या है?
है।
हिंदू लोग के
प्राचीन धर्म है।
आज हम इस कार्यक्रम में इतना ही बात कर पाए।
हिसाब से इस देश को चलाइए। क्यों ucc की जरूरत है फिर?
आप सबका इस कार्यक्रम में शामिल होने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
क्यों भ्रमित कर रहे हैं जनता को? आपको सपना आरएसएस और विश्व हिंदू।
नमस्कार।